Okay, let's start without wasting time. आज बैंक Nifty में आपको क्या मूव देखने को मिला, जो कॉल्स आपकी ब्लास्ट करी थी बैंक Nifty और फिन Nifty की दोनों की लास्ट में आके, उस टाइम पे तो ऐसा लगा था कि कुछ भी गलती करना, बस बैंक Nifty की कॉल शॉर्ट मत करना या फिर फिन Nifty की मत करना। उससे पहले भी ऐसा ही हुआ था, सेम चीज़, ठीक है। उसके बाद मार्केट आपका नीचे आती चली गई, ऊपर में जो कॉल बायर्स है उनको फंसा दिया। अभी देखना यह है कि आगे क्या वापस से होता है नहीं होता है, कि कॉल बायर्स या आपका फंसते नहीं फंसते, ट्रैप होते नहीं होते, वो देखने वाली बात है, ठीक है। कॉल बायर्स क्यों बोलता हूँ कभी कभी मैं ऐसे क्यों नहीं बोलता हूँ कॉल राइटर्स, because जो लास्ट में भागते हैं ना जनरली लोग, उसमें रिटेल पीपल क्या करते हैं, कॉल को बाय करके बैठ जाते हैं लास्ट में आके, और फिर वो इवेंचुअली इतनी तेजी से गिरती है वो कॉल्स, उसके बाद वो वापस भाव पे आना मुश्किल हो जाता है, वो सब देखना है। सेम चीज़ अभी हम लोगों ने क्या देखा था, ये कुछ उसी तरीके का दिन था जो मैंने आपको दो साल पहले दिखाया था, याद है दो हज़ार इक्कीस में जो उस तरीके के दिन थे कि अगले दिन कुछ प्रिडिक्शन ही नहीं है, कुछ भी नहीं कर सकते आपकी कहाँ पे मार्केट क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, किसी भी डायरेक्शन में ओपन होती है, किसी भी डायरेक्शन में चली जाती है, ठीक है। अभी फिलहाल देखोगे तो क्या है, मार्केट ने एक नेगेटिव सेंटीमेंट में बैंक Nifty आपकी क्लोज हुई है, ठीक है, करेक्ट। ऊपर से हम लोगों ने ये चीज़ देखी थी, यहाँ पे आपकी सेलिंग आ रही थी, बड़ी तेजी उसी के ऊपर आ रही थी, लेकिन आज इसने क्लोजिंग दी है यहाँ पे। अब अगर कल हो सकता है गिव खुल जाए मार्केट, कोई गारंटी नहीं है। मतलब ये जो मार्केट अभी जो राइट now चल रही है ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। इसमें मैंने बताया भी था आपको पहले भी, ये ड्रॉ डाउन के फेजेस होते हैं क्योंकि मार्केट के डायरेक्शंस नहीं होते किधर की तरफ भी, ठीक है। यहाँ पे अगर आप हम देखते हैं छोटे टाइम, पहले तो वन, वन वीक का चार्ट देख लेते हैं ताकि थोड़ा सा बड़ी पिक्चर भी देखने को मिले, ठीक है। ये लास्ट टाइम भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कि मार्केट जब भी ऐसा होता है एक पॉज जरूर लेती है, ठीक है। मार्केट आया, पॉज लिया, अब ये यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट जेस्चर पे खड़ी है लॉन्ग, उसमें देखोगे तो यहाँ अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा मैं इसको हाइड करता हूँ, अब देखो, ठीक है, this is a proper double top, this is your double bottom. मतलब अगर आप देखोगे वीकली चार्ट पे तो ये अभी आपकी आके डबल बॉटम पे खड़े हो गई है, ठीक है। अब यहाँ पे ना गिरने के चांसेस भी होते हैं जब यहाँ पे ये पॉज कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे आपका फर्स्ट टाइम आता है ना, ये एक सपोर्ट एरिया था, this is a week का फर्स्ट टाइम, ठीक है। यहाँ पे आके उसने टाइम स्पेंड नहीं किया, वापस से ऊपर आ गई। यहाँ पे आके क्या कर रही है, इस रेंज में टाइम स्पेंड कर रही है। तो क्या होता है प्राइस एक्शन, मतलब मार्केट इस तरीके से जा रही है, अब यहाँ पे आके हॉल्ट कर रही है। तो अब अगर ये यहाँ से ब्रेकडाउन देगी तो अच्छा देगी, नहीं तो फिर वापस से जब तक ये रेंज आपकी नहीं टूटती तब तक आपका आ, बहुत अग्रेसिव सेलिंग होने का थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। ऊपर में आपका कहाँ पे आ रहा है कंसोलिडेशन, ये रेंज ट्रेडिंग कैसे होती है? रेंज ट्रेडिंग ऐसे होती है कि मार्केट आपका इस रेंज में आता है, इस ऊपर तो आपको शॉर्ट करना होता है, नीचे आता है तो आपको बाय करना होता है। लेकिन एक फर्क होता है याद रखना, वो क्या कि मार्केट अगर नीचे आती है और यहाँ पे आके इस तरीके से आपका टाइम स्पेंड करे, that means buyer और सेलर्स लड़ रहे हैं, कभी बायर हार गया तो दिक्कत आ जाएगी। वो कौन सा लेवल आ रहा है आपका 43,800 का, जो कि लेवल आ रहा है, इसके नीचे क्लोजिंग में दिक्कत होगी, ठीक। तो ये हो गया अपना वीकली चार्ट। वन डे का आपने देख लिया, आते हैं अपने लोग इंट्राडे के लिए, ठीक है। इंट्राडे में आप यहाँ देखोगे तो ये कल ऐसा लेट हुआ था हमारा Nifty के अंदर, ठीक है। Nifty अभी बताऊंगा रीजन क्या था उसका Nifty पे आके, लेकिन बताता हूँ ये आपका एक रेजिस्टेंस एरिया था और मार्केट आपका when support breaks it becomes resistance, market यहाँ पे आके आपका गया। तो बाय ट्रेड तो हमें करना ही नहीं था इनिशिएट, ठीक है, बाय की साइड में तो जाना नहीं था। ऊपर आके इसने एक नेगेटिव कैंडल दिखाई और सीधा आपका नीचे आ गई। कल हम लोगों ने डिस्कस क्या किया था कल, यानी कि थर्सडे वाले दिन, कि मार्केट अगर इसके नीचे जाती है तो नेगेटिव है, इसके ऊपर जाती है तो पॉजिटिव है। सिंपल एनालिसिस थी, कोई वो नहीं था because ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन एरिया था। लेकिन बहुत बड़ा एक गैप डाउन खुल गया जिसने उसने गैप फिल किया, then नीचे आया, ठीक। अब अगर आप देखोगे तो वापस से आपकी तेजी का मूव, मूव किधर होगा, जहां पे इसने पहले रेजिस्टेंस ली थी, जो इसका ओपन एरिया था, और यहीं पे इसने बार बार वो किया था और उसके नीचे तोड़ दिया सिंपली, ठीक। कौन सा आ रहा है वो forty three, forty four thousand three fifty और फोर हंड्रेड, यानी इसके ऊपर वापस जाती है तभी अपने लोगों को बाइंग के करना है। और अगर इस बीच के अंदर कोई ट्रेड नहीं लेना है, इसके नीचे अपना शॉर्ट है। कौन सा नीचे है ये अपना forty four thousand two hundred के आसपास, इसके नीचे शॉर्ट की तरफ जाना है, इसके ऊपर बाइंग की साइड जाना है और बीच में कोई ट्रेड नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है? Because वो कंसोलिडेशन का एरिया है, वहाँ पे मार्केट किधर भी ही मूव कर सकती है, ठीक है। सिंपल, सिंपली आ गया। नीचे कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है, forty three thousand eight hundred, बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अगर आ जाता है तो एक बार इंट्राडे में बाइंग की अपॉर्चुनिटी जरूर मिल जाती है, ठीक है। ऊपर रेजिस्टेंस कौन सी है, अभी इसको वापस से खोल लेते हैं अपना। Forty four seven forty two आपको बहुत मेजर रेजिस्टेंस है, ठीक है। जब तक वो क्रॉस नहीं करेगी तब तक अपने को बुलिश ओवर बुलिश नहीं होना, ठीक है। यहाँ पे आके सारे रेजिस्टेंस के एरिया है, ये सब आपके रेजिस्टेंस के एरिया हिट करेंगे, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ पे आके दो तरीके से ब्रेकआउट देती है, मान लो किसी भी कारणवश गैप खोल के मार्केट ऊपर जाती है, पहले ब्रेकआउट पे आपको बाय नहीं करना, नीचे आके सपोर्ट ले then ऊपर जाए तब बाय करना, या फिर इसकी तरह से ये दिख रहा है टाइम स्पेंड किया then breakout दे तब आपको करना है, ठीक है। तो इस क्यों, क्यों होता है वो ब्रेकआउट नहीं तो वो फॉल्स हो जाएगा, इस तरीके से आपका हो जाएगा। ये सारे रेजिस्टेंस एरिया पे कोई डायरेक्टली ब्रेकआउट आता है तो वो फॉल्स होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। Nifty पे आते हैं, अब बताता हूँ मैं Nifty पे मैंने कहाँ शॉर्ट किया था, क्यों किया था। This is a support area, this will be act as a resistance. क्या वो एरिया था आपका 19775। तो हमने क्या किया, यहाँ पे आके नेगेटिव कैंडल पे 19750 पे हमने इसको शॉर्ट किया। एसएल क्या था, इससे 5 पॉइंट ऊपर। क्यों 5 पॉइंट ऊपर रखते हैं? Because ये आपका कट जाता है। थैंकफुली कि हमारी बैंक Nifty नहीं थी, क्योंकि बैंक Nifty की वजह से ही आया। बैंक Nifty ने, Nifty ना थोड़ा लैग कर रही है, मतलब लैग के अंदर से पहले बैंक Nifty मूव आ, आ जाता है, फिर Nifty मूव आता है, तो हमारे को टाइम मिल जाता है एग्जिट करने का, मतलब प्रॉपर तरीके से 5-7 मिनट लग जाते हैं उसको। आ, मतलब पहले Nifty बैंक आपकी भागती है, Nifty आपकी रेंज में होती है, उसके बाद क्या होता है फिर 5-10 मिनट बाद फिर Nifty भागना शुरू करती है। तो यहाँ पे जब कॉल्स क्रिएट आके 5-10 मिनट बैंक Nifty से बचे तो हम बच गए इसमें कि हमारे को बड़ा वो नहीं लगा, नहीं तो बैंक Nifty में शॉर्ट करके बैठे तो काटने काटने में टाइम निकल जाता, ठीक है, वो चीज़ थी।
अभी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे शॉर्ट करा था इसके एरिया का रेजिस्टेंस का एसएल बना के, नेगेटिव कैंडल पे अपने ने शॉर्ट किया। अब वो नहीं चला ट्रेड तो नहीं चला, क्या कर सकते, लास्ट में क्लोजिंग उसने वहीं पे आके दे दी, ठीक है। तो ये अपना था। हाँ, एक चीज़ और थी, कल भी मैंने आपको ये सेम चीज़ बताई थी। क्या बताया था कि पुट्स के रेट आपके महंगे हो रहे हैं लास्ट में जाके। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, जब हमने शॉर्ट किया था नाइनटीन सेवन, ध्यान समझना, आप जाके रेट चेक कर लेना, नाइनटीन सेवन फिफ्टी पे हमने शॉर्ट किया, उस टाइम पे पुट का रेट चल रहा था वन हंड्रेड टेन रुपीज़ का, वन हंड्रेड टेन से वन हंड्रेड ट्वेल्व के बीच में चल रहा था नाइनटीन एट हंड्रेड की पुट का। ध्यान समझ, समझने वाली बात है। उसके बाद ये पुट आपकी चली गई तकरीबन नाइन्टी रुपीज़ पे, ठीक है। जब ये हमारा यहाँ पे एसएल तो हमारा पहले हिट हो गया था सौ रुपये, एक सौ नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन के आसपास ही हो गया था, लेकिन ये नब्बे रुपये एट्टी नाइन तक गई। उसके बाद ये क्लोज पता है कितने पे हुई है, सेम जगह मार्केट उसी जगह पे क्लोज हुई है, और ये, ये क्लोज हुई है अभी वन ट्वेंटी फोर पे, यही सेम पुट। यही मैंने आपको जब ये गैप डाउन खुला था मार्केट, इससे पहले इस वाले दिन भी मैंने आपको बताया था यही सेम चीज कि पुट्स के रेट लास्ट में आके महंगे हो रहे हैं, डजंट मार्केट ऊपर जा रही है, पुट्स भी भाग रही हैं। इसका मतलब क्या है, लोग जो बाय कर रहे हैं किसी भी दिन गैप डाउन खुल सकता है, वो वाली वीडियो उठा के देख लेना किसी भी दिन, और आज ही का दिन मतलब इसका दिन गैप डाउन ही खुल गया था मार्केट, ठीक है। तो वो चीज़ ध्यान में रखना है। तो एग्रेसिव बाइंग के लेवल ऊपर ही आएंगे जब आपका फोर्टी फोर सेवन फिफ्टी के ऊपर क्लोजिंग दे देगा और nineteen eight hundred fifty nine hundred के ऊपर क्लोजिंग दे देगा, तब आपके जाके थोड़ा सा एग्रेसिव बाइंग की साइड आएगा, नहीं तो आपको बोथ साइड अपॉर्चुनिटीज मिलती रहेंगी, ठीक है। मतलब क्या होता है इसका कि अगर आप बाय ऑन डिप्स का मार्केट होता है तो आप बाय को लंबे ट्रेड के लिए कैरी करते हो। अगर बाय ऑन डिप्स का मार्केट नहीं होता, बोथ साइड का मार्केट होता है, तो आपको प्रॉफिट को बुक करते हुए चलना होता है। ऐसा नहीं कि आप प्रॉफिट बुकिंग नहीं करनी है, आपने शॉर्ट करा है तो भी आप प्रॉफिट बुक करो, लॉन्ग करा है तो भी प्रॉफिट बुक करो, ये बोथ साइड अपॉर्चुनिटीज का मायना होता है। अगर बाय ऑन डिप्स का मार्केट है तो आप उसको ट्रेल कर सकते हो। मतलब क्या होता है, बाय ऑन डिप्स में मार्केट इस तरीके से चलता है, तो ये पुल बैक्स आते रहते हैं। पुल बैक्स में हमें प्रॉफिट बुक करने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन यहाँ पे करने की जरूरत पड़ती है जब आपको मार्केट बोथ साइड देता है, ठीक। आते हैं अपने लोग Nifty पे, तो अभी आपका रेजिस्टेंस एरिया वापस से यही है नाइनटीन सेवन नाइनटी नाइन, ठीक है। मेरे हिसाब से इसको कल इतना नहीं जाना था, ये स्ट्रेच जो इसने किया था ना, ये नहीं करना चाहिए था स्ट्रेच, यहाँ पे इसको रेजिस्टेंस लिख दिया, वो Bank Nifty ने ज़्यादा बढ़ा दिया, ठीक है। तो ये आपका nineteen eight hundred is a strong resistance. अभी अभी जब तक इसको पार नहीं करता हम लोग बाइंग की साइड के बारे में नहीं सोचेंगे, क्लोजिंग इसके ऊपर चाहिए अपने को, ठीक है। वेर एज शॉर्ट भी अग्रेसिव आपने क्यों नहीं कर सकते, because market दोनों साइड अपॉर्चुनिटीज है। शॉर्ट करोगे तो आप Bank Nifty को तो गलती से कॉल शॉर्ट मत कर देना। कल फिर Nifty की पुट मैं आपको बताता हूँ, वन हंड्रेड ट्वेल्व वाली पुट थर्टी सेकंड्स में, थर्टी सेकंड्स में से भी कम में वन ट्वेल्व, वन फिफ्टीन चल रही थी, I think nineteen eight hundred की सी ई थी। थर्टी सेकंड्स के अंदर ही वन सेवेंटी हो गई थर्टी सेकंड्स में। ऑप्शन राइट करने वाले को काटने का भी मौका नहीं मिला होगा, जो ऑप्शन कॉल बेच के बैठा होगा। अब मेरा एक सौ पंद्रह पे कॉल शॉर्ट किया तो मेरा स्टॉप लॉस एक सौ पच्चीस सौ तीस रुपये होगा, हद से हद एक सौ बत्तीस पच्चीस के आसपास हो जाएगा। और मैंने क्या करा, मेरा एस एल कितना वन सेवेंटी, मतलब पैंतीस चालीस रुपये एक्स्ट्रा लग गए, टाइम ही नहीं मिला काटने का। एस एल एम हम खुद कहते हैं कि एस एल एम नहीं लगाना चाहिए, है ना, तो वो चीज़ होती है।
यहाँ पे बात करते हैं, ये आपका सपोर्ट एरिया कौन सा है, 19720। 19650 के नीचे अगर मार्केट क्लोजिंग देती है तो खराब है, ये याद रखना। तो अपने को वापस से अगर मार्केट ऊपर खुलती है और इस लो को तोड़ती है, वापस अपने को एक शॉर्ट साइड का ट्रेड मिल जाएगा। कहाँ तक का, यहाँ तक का आपका 647 तक का, ठीक है। ऊपर अपने को कहाँ पे है, 799। बाइंग की प्रेफर कहाँ करेंगे, 19600 के आसपास अगर कोई मिलता है तो इंट्राडे में याद रखना, बाइंग अगर आपको नीचे के लेवल पर करनी है तो इंट्राडे में करके क्लोज करके खत्म कर कहानी कर जाना, अगले दिन के लिए कैरी मत करना। किसी भी दिन गैप डाउन खुल सकता है मार्केट, सेम चीज जैसे खुला था, हो सकता है कल ना खुले परसों ना खुले, किसी भी दिन, ठीक है। आप पुट कैरी नहीं कर सकते, पुट बाय नहीं कर सकते, वरना धीरे धीरे करके आप पैसे खत्म हो जाएंगे, करेक्ट। तो वो चीज़ में बस ये कहना चाह रहा हूँ कि कॉशनरी करके बाय रखना जब तक कि लेवल्स के ऊपर क्लोजिंग ना दे। चलते हैं अपने लोग <clears throat> Nifty trader पे और अपना ऑप्शन चेन को देखते हैं। 19700 के अंदर नाउ क्या ये ट्रैप है, चलो उसको खोल के देखते हैं। 19700 पे आपकी एक कॉल राइटिंग लास्ट में हुई है। मैंने आपको क्या बताया था, इमेजिन करो मार्केट का प्राइस, जो आपको ध्यान से समझना है बहुत ज़रूरी चीज़ है, कॉन्सेप्ट मैं समझा रहा हूँ, मतलब आपको कहीं बुक्स में नहीं मिला, कहीं कहीं इवन कहीं आपको प्रैक्टिकली ट्रेडर भी नहीं बता पाएगा क्या होता है। पुट मैंने कहता हूँ कि नाइन नाइनटीन सेवन हंड्रेड के ऊपर मार्केट गई, ठीक, और अगर नाइनटीन सेवन फिफ्टी पे क्लोज हुई तो कॉल राइटर्स ट्रैप हो जाते हैं और बड़ा प्लेयर ट्रैप होके नहीं जाता, ये मैंने आपको जनरली बताया है। लेकिन फर्क क्या है, मार्केट नीचे से ऊपर जानी चाहिए लास्ट में आके। मतलब क्या होता है, यहाँ पे 19680 से मार्केट ट्रेवल करके 750 पे गई और 700 की कॉल राइटर्स ट्रैप है, तब समझना कि ट्रैप्ड है। यहाँ क्या हो रहा है केस, यहाँ पे आपका उल्टा हो रहा है, कॉल राइटर्स बाद में बढ़ रहे हैं उल्टा, यानी कि क्या हुआ, मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा है। ये सारी राइटिंग है, नॉट कॉल राइटर्स ट्रैप, ठीक है। ये सेम चीज मैं आपको ए टू जेड में कई बार सिखा चुका हूँ और यही कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना। It doesn't matter कि ओआई, लोग क्या करते हैं गलती, लोग ओआई देखते हैं ऑप्शन चेन में जाकर कि यहाँ पे ओआई बैठा है, ये लेवल नहीं टूटेगा, ये लेवल नहीं होगा, बट वैसा नहीं होता, because position change हो जाती है ड्यूरिंग the market, ठीक है। आते हैं वापस से, तो यही सेम चीज़ था आपको जो मैंने आपको बताया था कि नाइनटीन सेवन के call letters these are not trap, ठीक है, बता रखा था, ठीक है, सेम चीज़। नाइनटीन नाइन हंड्रेड में आपका ओके कॉल लेटर्स आपके वो नहीं है, और यहाँ पे आपका seventy six, okay six lakh twenty six lakh nineteen lakh thirty four lakh, ठीक है। नाइनटीन सेवन हंड्रेड के आपके जो पुट्स हैं सबसे ज़्यादा वहाँ वही बैठा है, यानी कि आपका अगर सेवन हंड्रेड का ये नीचे जाना शुरू करता है, आजकल वो टूटता है तो फिर अगेन पेन मिलेगा, ठीक है। वेट नहीं करेंगे नाइनटीन सेवन हंड्रेड का टूटने का फिर उस केस में, because ऊपर पे शॉर्ट करने को मिल जाएगा। पुट राइटर्स पहले से ट्रैप होंगे, महंगी होती हुई जा रही है पुट्स, ठीक है। मैं फिर बता रहा हूँ कि ये अगर आप ए टू जेड में होते हो ना तो आपको पता चल जाता है कि कैसे आपको ये ऑप्शन बाय है या सेल है, लेकिन अगर आप नॉर्मली ऑप्शन चेन देखोगे तो फंस सकते हो, इसीलिए ध्यान में रखना ये पुट्स के प्राइसेस आपके बड़े हैं सारे, ठीक है।
हाँ बस एक ही चीज़ आपको शॉर्ट साइड के ट्रेड को बचा सकती है, गैप अप, क्योंकि ये सारे अगर मैंने ये ये कॉल आपको राइट करी है लेट्स से आपके नाइन्टी वन हंड्रेड ट्वेंटी के ऊपर और मार्केट खुल जाए सीधा आपका वन थर्टी फाइव के ऊपर, तो मेरे पास दो अपॉर्चुनिटी होती है, तो मैं खुलते ही काटूंगा, ठीक है, या फिर मैं ट्रैप हो जाऊंगा, मार्केट वन थर्टी फाइव से और ऊपर रेट चलता चला जाएगा। तो वो चीज़ अपने को ध्यान रखनी है। तो ऑप्शन चेन में अगर मैं बात करता हूँ तो कुछ नहीं, पुट राइटर्स नीचे बैठे हुए हैं, कॉल लेटर्स भी हैं, कोई वो नहीं है, मतलब कोई खास सिग्नल नहीं मिल रहा है प्योरली ऑप्शन चेन को देखोगे तो। बैंक Nifty पे आते हैं तो आपका 44 ये सारे आपके कॉल राइटर्स आके बैठ गए। इधर 44 200 आपके पुट्स हैं, मतलब नीचे जाना शुरू करेगी तो आपको दिक्कत होगी, उसमें भी ध्यान रखना, ठीक। फिर Nifty को और देख लेते हैं because Monday Tuesday फिर Nifty के लिए इंपॉर्टेंट होता है। ट्वेंटी थाउजेंड आपका ऑब्वियसली तो ग्रेट हर्डल है, ये हो गया। नाइनटीन सेवन फिफ्टी पे आपके बैठे हैं, eight lakh four lakh three lakh, यहाँ से भागे हैं, यहाँ से भागे हैं, nine lakh thirty four thousand, ठीक है। ऑप्शन चेन का डेटा साइडवेज टू बेरिश की तरफ जा रहा है, बहुत बेरिश की तरफ नहीं दे रहा है अगर आप ब्लंटली ऑप्शन चेन को देखते हो तो, ठीक है। चलते हैं अपने लोग फिर Nifty पे और फिर कुछ स्टॉक्स देख लेते हैं। नाउ देखो सेम चीज़ है, कभी भी ये गलती ना करना, चाहे ट्रेड मिस हो जाए फोमो में मत आना। वो कौन सा फोमो होता है, रेजिस्टेंस को सीधा के तोड़ दे, ठीक है। रेजिस्टेंस को अगर सीधा आके तोड़ता है, मैंने वही सेम चीज़ बताई है, जब भी रेजिस्टेंस को तोड़े छोड़ दो ट्रेड, मिस हो जाएगा, 400-500 पॉइंट मिस हो रहे हैं ना, छोड़ दो। लेकिन यहाँ फंसना बहुत बुरा होता है और 90% केसेस में फंसाती है मार्केट। अगर ये सीधा एक बार में ब्रेकआउट देते हैं, वापस से वेट करो एक रिट्रेसमेंट का, then करो, या फिर यहाँ पे आके इसको बायर सेलर्स को लड़ने का तो मौका दो। यहाँ तो सीधा शॉर्ट कवरिंग का मूव है, शॉर्ट कवरिंग का मूव फ्रेश बाइंग में बदलना चाहिए, तब आपको ट्रेड मिलता है, करेक्ट। तो यहाँ पे आके बाइंग करने की गलती कभी भी मत कर देना कि रेजिस्टेंस के एरिया पे। कल हम लोगों ने सेम चीज देखी थी, अगर गैप डाउन खुलता है तो फिर आपको ये एरिया पे आके शॉर्ट मिले तब आप शॉर्ट करना। मॉर्निंग में तो खुल गया गैप डाउन सीधा ही, बहुत बड़ा गैप डाउन खुला था, उसके बाद वहां पे आया ही नहीं पूरे दिन, लास्ट में आया, ठीक है। हमने करा वही था, शॉर्ट सही किया था, बस वो क्या था, बैंक Nifty ज्यादा स्ट्रेच हो गई थी लास्ट में, तो थर्टी पॉइंट्स Nifty के इसलिए लग गए, वरना वो शॉर्ट बहुत बड़े ट्रेड चल रहा था वो शॉर्ट का। आप देखो ना यहाँ से लास्ट में कैसे गिरा है, यहीं पे शॉर्ट होना चाहिए था। एनीवेज वापस आते हैं, यहाँ अगर आप देखोगे तो ब्रेकआउट का लेवल ये था। अभी इस लेवल के, जैसे ये लेवल था वैसे ये, इसके ऊपर गैप अप खुला, इसके ऊपर गैप डाउन खुला, तो ये एरिया रेजिस्टेंस का एरिया, ये एरिया आपका सपोर्ट, सपोर्ट का एरिया। अगर गैप अप खुला, इसके रेंज के बीच में कोई ट्रेड करना नहीं है। कौन सी रेंज आ रही है, एट हंड्रेड से लेके एट एट्टी के बीच में, एट हंड्रेड टेन से लेके एट एट्टी के बीच में, ठीक है। आते हैं next H D F C bank, ठीक है। ये सारे बैंकों ने ही, कल मैंने आपको एक चीज़ दिखाई TELEGRAM वाले, फ्री वाले TELEGRAM पे जाके देखना कि आईसीआईसीआई बैंक कुछ और चल रहा है और ये कुछ और चल रहा है। एचडीएफसी बैंक एक तरफा गिर रहा है और आईसीआईसीआई बैंक एक तरफा बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या है, नो ट्रेड। बैंक Nifty फंसा सकती है, ट्रेड नहीं लेना, क्योंकि देखो पैसा कमाना एक चीज़ होती है मार्केट के अंदर, और पैसा बचाना, प्रॉफिट्स को सेव करना वो भी एक चीज़ होती है। अगर वो नहीं करोगे, पैसा भले ही सेटअप कितना भी पैसा दे दे, अगर आपको प्रॉफिट सेव करना नहीं आता ना तो पैसा इवेंचुअली नहीं बन पाता है, ठीक है। आते हैं वापस से इसमें, ये आपकी कैंडल है। ब्रेकडाउन पॉइंट कौन सा है? एक दो तीन। ये कौन सा एरिया आ रहा है आपके? फिफ्टीन हंड्रेड थर्टी का, फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव से थर्टी के बीच का है। ये टूटेगा तो वापस से आपका एटीन तक के लेवल और फिर आपका फिफ्टीन फिफ्टीन है। ऊपर का रेजिस्टेंस आ रहा है फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट आके देखते हैं क्यों करते हैं हम लोग H D F C bank, I C I C I bank की एनालिसिस। अगर सारी चीज़ें रेजिस्टेंस पे आती हैं तो शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है, सारी चीज़ें सपोर्ट पे आती हैं तो बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है। अगर स्टॉक्स ब्रेकआउट दे रहे हैं, दोनों स्टॉक जो रेंज है ब्रेकआउट दो स्टॉक्स दे रहे हैं, तो अपने बाई साइड को कैरी कर लो, मतलब होल्ड करो, ट्रेल करो प्रॉफिट को। अगर ब्रेकडाउन दे रहे हैं दो स्टॉक्स तो अपने शॉर्ट साइज के ट्रेड वो करो, कैरी करो, ठीक है। अगर याद रखना, अगर दो स्टॉक्स ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन दे रहे हैं तो उस केस में अपोजिट पोजीशन में ना रहना, फंस जाओगे नहीं तो फिर होप ट्रेडिंग में फंस जाएंगे। यहाँ अगर आप देखोगे तो ये सेलर्स का एरिया है, ठीक है। मैं एक चीज़ मैंने बहुत देखी है, जब भी बायर्स का एरिया टूटता है ना तो एकदम से तेजी से स्लाइड होती है मार्केट। सेम चीज़ अगर सेलर्स का एरिया टूटता है तो एकदम तेजी से स्लाइड होती है, ऊपर की तरफ जाती है। तो कौन सा वो लेवल आ रहा है? नाइन फिफ्टी फाइव के आसपास, नाइन फिफ्टी फाइव से नाइन सिक्सटी का जोन है। अगर ये तोड़ेगा तो फिर वापस से इसका नाइन सेवेंटी वन तक ही बहुत तेजी से कैरी करेगा, because फिर नहीं रुकेगा, सारे सेलर्स ट्रैप हो जाएंगे उस केस में, ठीक है। मतलब बहुत तेजी, मतलब बहुत कम मैटर ऑफ टाइम में आ जाएगा। नीचे की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे ही सपोर्ट के आसपास से ही लौटा था। कौन सा सपोर्ट है? नाइन फोर्टी सिक्स का, ठीक है, ध्यान रखना। ये टूटेगा तो वापस से आपका नीचे का लेवल कौन सा है, वो नाइन फोर्टी के आसपास है। ओके, एस बी आई पे आते हैं। मार्केट ना बहुत ही मेक और ब्रेक लेवल पर खड़ा है, ठीक। मेक और ब्रेक मतलब या तो यहाँ से जाएगा या फिर यहाँ से वो करेगा। एस बी आई ने ब्रेक डाउन दे दिया, ओके। एस बी आई ने ब्रेक डाउन दिया तो बैंक Nifty के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, ये ध्यान रखना, क्योंकि फिर इवेंचुअली एस बी आई को सब फॉलो करते हैं। इसके नीचे ब्रेक डाउन दे दिया है फाइव एट्टी फोर, फाइव एट्टी फोर के ऊपर जब तक क्लोजिंग नहीं देता तब तक। कल लेट से खुल गया इसके ऊपर तो ये फॉल्स ब्रेकडाउन की कैंडल होगी, ये याद रखना। फिर ये तेजी से ऊपर जाएगा अगर मान लो इसके ऊपर खुलता है तो, वरना ये जब तक पार नहीं करता है अपने को, इसमें आपको वीकनेस है एस बी आई के अंदर। कहाँ तक है ये आपका, ये सारा एरिया आपका अब यहाँ पे परेशान करेगा, क्योंकि ये सारा कंसोलिडेशन का एरिया है, करेक्ट। तो यहाँ पे आके मार्केट वापस से ऊपर नीचे दोनों साइड दिखाएगा। ऊपर की रेंज अपने को फाइव एट्टी एट मिल गई, नीचे की रेंज वैसे यहाँ तक अगर आप देखो तो फाइव सिक्सटी फाइव के आसपास है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं अपने लोग रिलायंस ने कल भी हम लोगों ने देखा था, इस बॉटमिंग के सिग्नल है। जब तक इसके नीचे नहीं जाता शॉर्ट के बारे में नहीं सोचना। कौन सा है? Twenty three thirty thirty five के आसपास का। और वापस से सेलर्स का बायर्स का एरिया काटता है तो आपको फिर एक ऊपर तक का कहाँ तक का ट्रेड मिल रहा है? टू थ्री एट जीरो तक का। तो नीचे कौन सी आपकी टू थ्री थ्री जीरो का है और ऊपर आपका पहला level two three five six five five का है और फिर उसके बाद आपका टू थ्री सेवन फाइव का है। वो चीज़ ध्यान रखना। क्यों करते हैं हम लोग एनालिसिस आपको पता ही है। IT और रिलायंस आपका Nifty के लिए इंपॉर्टेंट होता है। इकतीस हज़ार दो सौ, इकतीस हज़ार दो सौ इसका एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हुआ करता था, अगर आपको ध्यान हो तो।
पूरा पीछे तक लेके आते हैं, ठीक है। इकतीस दो सौ का लेवल जब भी टूटा था तो हम लोगों ने ये चीज़ देखी थी, कम से कम हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट की रैली होगी इकतीस दो सौ के बाद। ये दो दिन में जब यहाँ पे टूटा था तो हम लोगों ने इसकी एनालिसिस भी करी थी, सीधा ये आपका ऊपर गया, देन आपका तैंतीस हज़ार, बल्कि तकरीबन दो हज़ार पॉइंट की रैली हुई थी, ठीक है। फिर वहाँ से नीचे आ गया, इन्फोसिस के रिजल्ट्स खराब थे, वापस से ट्राई किया, वापस से नीचे आ गया। अभी क्या है, सीधी बात है, अगर ये डायरेक्टली तोड़ेगा मैं इंटरेस्टेड अभी नहीं होऊंगा, ठीक है। शॉर्ट में क्यों नहीं होऊंगा इंटरेस्टेड, बिकॉज वही सेम चीज, जब ऊपर का लेवल डायरेक्टली तोड़ता है तो हम बाइंग की तरफ इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, और सेलिंग का लेवल नीचे की तरफ तोड़ता है तो इंटरेस्ट नहीं होते। हाँ, यहाँ पे आके वापस से इसको रिटेस्ट करके ये रेजिस्टेंस ले, तब बात अलग होती है, ठीक है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, आज से कुछ टाइम पहले, मतलब दो साल ढाई साल पहले के बाद में हम लोग एक चीज़ देखते थे कि फॉल, फॉल जो होता है बहुत तेज़ी से आता है, रुकता नहीं है मार्केट, ठीक है। आज के टाइम में आप देखोगे तो फॉल रुक रहा है, मतलब बार बार आप देखोगे फॉल आता है लेकिन वापस से बाइंग आ जाती है, फिर फॉल आता है फिर बाइंग आ जाती है, मतलब उतना तेज़ी से नहीं गिर रहा है मार्केट जितना पहले गिरता था। कि बैंक Nifty हज़ार डेढ़ हज़ार पॉइंट आई थिंक अब बहुत कम गिरती है, पहले बहुत ज़्यादा गिरती थी, हज़ार पॉइंट गिर जाती थी, पंद्रह सौ पॉइंट गिर जाती थी, है ना। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आपका डी I I यानी कि म्यूचुअल फंड यानी कि रिटेलर, डी I I से मतलब रिटेलर है, ठीक है, वो रिटेलर का पैसा ही म्यूचुअल फंड में जाता है, वो बहुत ज़्यादा बाइंग कर रहे हैं। जब जब पैसा मार्केट में, हर्षद मेहता के टाइम में आपने देखा था मार्केट गिरती नहीं थी क्योंकि पैसा ले आता था, चाहे भले ही फंडामेंटल्स काम कर रहे हो नहीं कर रहे हो, लेकिन अगर पैसा मार्केट को बचा के रखेगा तो जब तक पैसा आ रहा है, पंप हो रहा है मार्केट में, मार्केट गिरेंगी नहीं। इसीलिए आप देख रहे हो कि ग्लोबल मार्केट आपका गिरता जा रहा है, लेकिन आपका हमारा मार्केट रेजिलेंट है। इट डजेंट मैटर कि आपका बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं, कि बहुत तगड़ा तगड़ा बहुत आ, क्या कहते हैं तोड़ फोड़ रिजल्ट्स हो रहे हैं, या फिर बहुत तोड़ फोड़ परफॉर्मेंस कर रही है कंट्री, या ग्रोथ रेट जीडीपी का दस परसेंट है, कुछ भी नहीं है। इट्स जस्ट क्योंकि पैसा है, पैसा आपका पंप हो रहा है मार्केट के अंदर और मार्केट आपका इसलिए गिरता नहीं है, नीचे आके टिक जाता है। तो वही सेम चीज़, इसीलिए अब पुराने वाले टाइम जो है वो अपने को थोड़े से इग्नोर करके नई टेक्निक्स होंगी, जब तक पैसा आ रहा है तो बोथ साइड की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, ठीक है। अब कल ये गैप डाउन खुला, उसका सीधा आपका ऊपर आ गया, करेक्ट, वो चीज़ में ध्यान में रखना है। तो आई होप समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.